हेलो फ्रेंड्स, ESIC कर्मचारी राज्य बीमा निगम या फिर कहें तो एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की तरफ से एक नोटिस आया है जो कि इंटरव्यू के लिए है। कल की डेट में 11 तारीख को ये नोटिफिकेशन आया है। ऑफिशियल साइट यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका डेट, और ये यहाँ जो बताया गया है तेरह वैकेंट पोस्ट हैं। किसके लिए? Full time, part time, specialist के लिए। तो नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी डिवाइड कर दिया गया है, आप इसमें देख सकते हैं और अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। तेरह वैकेंट पोस्ट है, ओनली ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है, परमानेंट नहीं है। और यहाँ पर पे स्केल आप यहाँ देख सकते हो। पे स्केल यहाँ पर फुल टाइम स्पेशलिस्ट के लिए एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ पचपन पर मंथ और पार्ट टाइम के लिए साठ हज़ार पर मंथ है। और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है वो भी देख सकते हैं, M B B S with P G degree और equivalent P G diploma in concern speciality from recognised university and registered with medical council of India, state medical council. Age limit sixty nine years से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कब तक के लिए? इसकी जो लास्ट डेट है तब तक का। लास्ट डेट, टाइम और सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फ़ी क्या है बोलने से 20 फरवरी इसकी आखिरी डेट है अप्लाई करने की। और डेट ऑफ इंटरव्यू यहाँ पर दे दिया गया है जो कि है आपका 21 फरवरी को 11 बजे, ठीक है। तो और ज़्यादा जानकारी के लिए जो है आप यहाँ पर डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पर जा सकते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको यहीं पे मिल जाएगा जिससे कि आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। और यहाँ पर साथ ही आप देखोगे कि जो वेकेंसी नंबर ऑफ पोस्ट हैं वो भी यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर एक गौर करने वाली बात यह है कि 21 तारीख को इंटरव्यू के बाद भी अगर कोई पोस्ट खाली बच जाते हैं, जैसे कि फेल नहीं होता है, तो उसके लिए जो है यहाँ पर बताया गया है इन केस, है ना, तो यहाँ पर बताया गया है कि हर दूसरे बुधवार को, ठीक है, तो इंटरव्यू होगा। अगर बुधवार को छुट्टी हो जाता है, हॉलीडे पड़ता है, तो वो इंटरव्यू उसके अगले दिन होगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। अगर पूरी वैकेंट पोस्ट जो है वो फिल नहीं होती है उस केस में। और दोस्तों यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लगेगा, है ना, इंटरव्यू में जा, अगर जाते हैं आप तो उसके लिए यहाँ पर दिया गया है, तो आप इसे देख लेंगे और अपने जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है उसे साथ में रख लेना है। और यहाँ पर हम स्क्रॉल करते हुए नीचे जाते हैं तो डेट टाइम सब यहाँ पर मेंशन है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का सारा चीज़ यहाँ पर जो है, वेन्यू, इंटर, इंटरव्यू कहाँ होने वाला है, उसका एड्रेस, वो सारी चीज़ें यहाँ दी गई हैं। और आप इसे स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यही आपका एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आपको लेकर के जाना है अपने डॉक्यूमेंट के साथ सेल्फ अटेस्टेड करके, ठीक है। तो ये थी इस वीडियो में जानकारी, अगर पसंद आई हो तो शेयर करें दोस्तों के साथ ताकि उनको इस बारे में पता लग सके और वो इंटरव्यू में शामिल हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।